लास्ट वीडियो में फाइनली हमारी ये गेम कंप्लीट हो चुकी है। आज हम इस गेम को बिल्ड करेंगे। तो अगर आप इस गेम को पीसी के लिए बिल्ड करना चाहते हो तो उसके लिए हम पहले वीडियो बना चुके हैं, जिसे आप डिस्क्रिप्शन में से Checkout कर सकते हो। बट आज हम इस गेम को मोबाइल के लिए बिल्ड करेंगे। आज हम इस गेम को एंड्रॉयड मोबाइल के लिए बिल्ड करेंगे ताकि आप इसे किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल में रन कर सको। बट हम इस गेम को सिर्फ एंड्रॉयड के लिए ही बिल्ड करेंगे।
तो उससे मेरा क्या फायदा?
सो इससे पहले गेम शुरू करें, प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। हे दोस्तों, मेरा नाम है Sunny and welcome to the channel. देखो, गेम को पीसी के लिए बिल्ड करना एंड गेम को मोबाइल के लिए बिल्ड करना, दोनों में काफी डिफरेंस होता है।
अच्छा।
बट सबसे बड़ा जो सबसे बिगेस्ट डिफरेंस होता है वो होता है क्वालिटी का, क्योंकि जिस क्वालिटी में हम गेम को पीसी में रन कर सकते हैं उस क्वालिटी में हम गेम को मोबाइल में नहीं रन कर सकते। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि देखो बीजीएम,
हमको अपने सूत्रों से पता चला है बीजीएमआई को बैन कर दिया गया है इंडिया के अंदर।
What?
तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
Sorry sorry sorry.
इसके हम एक दूसरे एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि call of duty. Call of duty को आप पीसी में देख लो, आप उसे मोबाइल में देख लो, क्वालिटी का, ग्राफिक्स का कितना बड़ा डिफरेंस होता है। और ये इसलिए होता है क्योंकि जो पीसी की स्पेसिफिकेशंस होती हैं वो काफ़ी हाई होती हैं एज कंपेयर टू मोबाइल के। तो इसलिए जब भी हम गेम को एक मोबाइल के लिए बिल्ड करते हैं तो हमें क्वालिटी का, ग्राफिक्स का काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है। बट हमारी जो गेम है वो एक 2D game है, सिंपल गेम है, यानी कि यहाँ पर हमें क्वालिटी का इतना ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मोस्टली जो 2D games होती है ना वो मोबाइल में रन कर जाती है, तो हमें ये तो कोई इशू नहीं आएगा। बट सेकंड जो हमारे पास इशू आता है वो आता है इनपुट का, क्योंकि पीसी में हम डिफरेंट वे से इनपुट लेते हैं एंड मोबाइल में हम डिफरेंट वे से इनपुट लेते हैं। पीसी में इनपुट लेते हैं कीबोर्ड से, माउस से, मोबाइल में हम इनपुट लेते हैं टच से। और कीबोर्ड माउस से हम हमारी गेम को कंट्रोल कर चुके हैं, अब हमें उसे टच से कंट्रोल करना है। तो उसे हम कैसे करेंगे, उसके लिए हम हमारी गेम पर आएंगे। अब यहाँ पर अगर देखो मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ, अभी देखो क्या हो रहा है, हम हमारे प्लेयर को कीबोर्ड से कंट्रोल करें, बट हमें उसे कीबोर्ड से नहीं कंट्रोल करना बल्कि टच से कंट्रोल करना। हम चाहते हैं कि जहां पर भी मैं स्क्रीन के ऊपर टच करूं वहीं पर हमारा प्लेयर पहुंच जाए, ठीक है। तो उसे हम कैसे अचीव करेंगे, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमारे प्लेयर का इनपुट सिस्टम चेंज करना पड़ेगा। और हमारे प्लेयर का इनपुट सिस्टम कहां पर है, उसकी प्लेयर स्क्रिप्ट में। तो मैं क्या करूंगा, प्लेयर के ऊपर क्लिक करूंगा एंड प्लेयर स्क्रिप्ट को ओपन कर लूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारी ये प्लेयर स्क्रिप्ट है एंड यहाँ पर जो हमारा ये अपडेट मेथड है, इस अपडेट मेथड के अंदर हमने क्या किया है, हमारे प्लेयर को इनपुट सिस्टम प्रोवाइड किया था कीबोर्ड के लिए। बट अब हम क्या करेंगे, जो ये सारा कोड हमने लिखा, इस सारे कोड को मैं क्या कर दूंगा, कमेंट कर दूंगा, ठीक है। एंड इसकी जगह पर अब मैं डिफरेंट इनपुट सिस्टम क्रिएट करूंगा। कैसे क्रिएट करूंगा, बहुत ही सिंपल है। मैं यहाँ पर सबसे पहले एक इफ कंडीशन क्रिएट करूंगा। यहाँ पर मैं कंडीशन देखो क्या दूंगा, Input dot get mouse button, ठीक है। एंड यहाँ पर मैं बटन कौन सा प्रोवाइड कर दूंगा, जीरो, यानी कि लेफ्ट क्लिक। अब इससे क्या होगा कि जैसे ही मैं लेफ्ट क्लिक करूंगा तो ये जो मेथड है उस क्लिक को गेट करेगा, और ये सेम होगा टच को गेट करने के, कि जैसे ही मैं स्क्रीन के ऊपर टच करूंगा तब भी हम इसी मेथड को यूज कर सकते हैं। ओके, तो अब इससे क्या हो गया, हमारे पास वो टच आ गई, वो क्लिक आ गई। अब मुझे क्या करना है कि जहां पर भी मैं क्लिक करता हूं मुझे वो पोजीशन चाहिए ताकि मैं उस पोजीशन पर हमारे प्लेयर को पहुंचा सकूं। तो उसे मैं कैसे अचीव करूंगा, देखो हमें माउस की पोजीशन चाहिए, तो उसके लिए हम यहां पर क्या लिखेंगे, इनपुट डॉट माउस पोजीशन। अब इससे क्या आता है, हमारे पास माउस की पोजीशन आती है, बट हमें क्या करना पड़ेगा, इस पोजीशन को कन्वर्ट करना पड़ेगा स्क्रीन टू वर्ल्ड पॉइंट्स में। तो उसे मैं कैसे अचीव करूंगा, उसके लिए देखो यहां पर मैं क्या लिखूंगा, सबसे पहले camera dot main dot screen to world point, ठीक है। अब जो ये मेथड है ये क्या करता है, स्क्रीन स्पेस के कोऑर्डिनेट्स को वर्ल्ड पॉइंट में कन्वर्ट करता है, और इसके अंदर हम वेक्टर थ्री या वेक्टर टू दोनों में से कोई भी पास कर सकते हैं। तो यहां पर मैं क्या करूंगा, वेक्टर टू वैल्यू पास करूंगा, न्यू वेक्टर टू एंड उसके बाद पेरेंथेसिस, एंड इस पेरेंथेसिस के अंदर सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, input dot mouse position dot x, ठीक है, एंड उसके बाद comma input dot mouse position dot y and उसके बाद सेमीकोलन। ओके, तो ऐसे हमने क्या कर लिया, देखो इस कोड की हेल्प से हमने हमारे माउस की एक्स पोजीशन को भी गेट कर लिया एंड वाई पोजीशन को भी गेट कर लिया जहां पर भी मैं क्लिक करता हूं। ओके, अब जो हमारे पास यहां से पोजीशन आती है, इस पोजीशन को अब हमें एक वेरिएबल में स्टोर करना पड़ेगा। कैसे, तो यहां पर मैं क्या लिखूंगा, सबसे पहले वेक्टर टू जो कि टाइप होगी एंड उसके बाद नेम हम क्या देंगे उससे, न्यू पोज यानी कि न्यू पोजीशन, ठीक है, एंड उससे मैं इक्वल टू कर दूंगा जो हमने ये कोड लिखा। इससे क्या होगा कि जो हमारे पास हमारे माउस की पोजीशन आएगी वो हमारे इस न्यू पोज वेरिएबल के अंदर स्टोर आ जाएगी। अब मुझे क्या करना है, जो हमारे पास ये पोजीशन है उसे हमें हमारे प्लेयर को असाइन करना है। तो मैं सिंपली क्या करूंगा, नेक्स्ट लाइन पे लिखूंगा ट्रांसफॉर्म डॉट पोजीशन जो कि हमें हमारे प्लेयर की पोजीशन देती है, एंड उसे मैं इक्वल टू कर दूंगा न्यू पोज के, ठीक है। अब देखो अगर मैं इसे कंट्रोल सेव करता हूं एंड मैं unity गेम इंजन पे आता हूं एंड प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूं, अब देखो क्या होगा कि जहां पर भी मैं क्लिक करता हूं वहां पर प्लेयर क्या होगा, स्पॉन हो जाएगा। बट हमें उसे स्पॉन थोड़ी ना करना है, हमें तो उसे मूव करना है। तो मूव हम कैसे करेंगे, तो उसे करने के बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट भी यूज कर सकता हूँ, मूव पोजीशन भी यूज कर सकता हूँ, बट अब मैं आपको एक डिफरेंट वे बताऊंगा प्लेयर को मूव करने का। तो उसके लिए जो हमने ये न्यू पोज लिखा है इसे मैं डिलीट कर दूंगा एंड इसकी जगह पर एक डिफरेंट मेथड यूज करूंगा। मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, देखो वेक्टर टू डॉट लर्प, ठीक है, उसके बाद पेरेंथेसिस। अब जो ये लर्प मेथड है, ठीक है, इस मेथड के अंदर सबसे पहले हम वो पोजीशन देते हैं जहां पर हमारा प्लेयर होगा, एंड उसके बाद हम वो पोजीशन देते हैं जहां पर हम उसे पहुंचाना चाहते हैं, एंड फाइनली हम स्पीड देते हैं कि कितनी स्पीड से हम उसे पहुंचाना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं पोजीशन दूंगा जो कि क्या होगी, ट्रांसफॉर्म डॉट पोजीशन, यानी कि जिस पोजीशन पर हमारा प्लेयर है, एंड उसके बाद मैं क्या दूंगा, वो पोजीशन दूंगा जहां पर मुझे उसे पहुंचाना है, जो कि क्या होगी, न्यू पोज, ठीक है। एंड उसके बाद मैं क्या करूंगा, उससे स्पीड दूंगा, और स्पीड यहाँ पर मैं कितनी कर दूंगा, 10, एंड उसे मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा टाइम डॉट डेल्टा टाइम, ताकि मैं उसे फ्रेम रेट इंडिपेंडेंट बना सकूं। एंड दैट्स इट। अब मैं इसे कंट्रोल सेव करूंगा एंड अगेन मैं हमारे unity गेम इंजन में आऊंगा। अब देखो अगर मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ तब देखो क्या आता है कि जहां पर भी मैं हमारी स्क्रीन के ऊपर क्लिक करूंगा वहीं पर हमारा प्लेयर मूव कर जाएगा, एंड यही हमें चाहिए था। एंड अगर देखो मैं इस क्लिक को प्रेस करके रखता हूं एंड हमारे कर्सर को मूव करता हूं तो उसके साथ साथ हमारा प्लेयर भी मूव होता रहेगा, एंड यही हमें चाहिए था। तो ऐसे हमने क्या कर लिया, हमारे प्लेयर को क्लिक से और इवन टच से कंट्रोल कर लिया, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, सिर्फ इससे बिल्ड करना है। तो अब हम क्या करेंगे, हमारे इस गेम को एंड्रॉयड के लिए बिल्ड करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, फाइल्स पर क्लिक करेंगे, बिल्ड सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले क्या आता है, सीन्स इन बिल्ड। यहाँ पर हम चेक करेंगे कि जो भी हमारी गेम के रिलेटेड सीन्स हैं क्या वो हमारे इस बिल्ड में अवेलेबल हैं। यस, हमारे इस सीन्स इन बिल्ड में जो भी हमारे सीन्स हैं वो प्रेजेंट हैं। अब हम क्या करेंगे, प्लेटफॉर्म पे जाएंगे। अब प्लेटफॉर्म पे यहाँ पर हम चूज करते हैं कि हमें हमारी गेम को किस प्लेटफॉर्म के लिए बनाना है। अभी हमने चूज किया है पीसी, मैक, लिनक्स। हमें गेम को बनाना है एंड्रॉयड के लिए, तो मैं क्या करूंगा, एंड्रॉयड के ऊपर क्लिक करूंगा एंड स्विच प्लेटफॉर्म के ऊपर क्लिक कर दूंगा, जिससे क्या हो जाएगा कि जो हमारा पूरा प्रोजेक्ट है अब वो एंड्रॉयड के लिए स्विच हो जाएगा। ओके, अब इसमें थोड़ा टाइम भी लग सकता है, तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा आपको। तो अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो हमारा प्लेटफॉर्म है वो स्विच हो चुका है एंड्रॉयड में, और उसका हमें कैसे पता चलता है, देखो यहाँ पर जो हमारा एंड्रॉयड लिखा हुआ है उसके साथ यहाँ पर हमारे पास ये unity का लोगो बना हुआ आता है, यानी कि स्विच हो चुका है। अगर आपके पास किसी वजह से स्विच नहीं होता है या फिर आपके पास एंड्रॉयड का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है, दैट मीन्स आपने अभी तक एंड्रॉयड के मॉड्यूल को इंस्टॉल नहीं किया, उसे डाउनलोड नहीं किया। तो उसके रिलेटेड मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ, जिसे आप डिस्क्रिप्शन में से चेकआउट कर सकते हो। उस वीडियो को चेकआउट करो और एंड्रॉयड मॉड्यूल को डाउनलोड करो, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास ये सक्सेसफुली हो जाता है तो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट चीज़ के बारे में। देखो जैसे ही हमारे पास ये स्विच होता है तो कुछ सेटिंग्स हैं जो हमारे पास चेंज हो जाती हैं, ठीक है। जैसे कि देखो अगर मैं गेम विंडो पर जाता हूँ, यहाँ पर जो हमारा देखो एस्पेक्ट रेशो है ना, ये चेंज हो चुका है, यहाँ पर फ्री एस्पेक्ट रेशो आ चुका है। तो यहाँ पर मैं फिर से क्या करूंगा, हमारा वो नाइन बाई ट्वेंटी का जो एस्पेक्ट रेशो है उसे मैं सिलेक्ट कर लूंगा। लेकिन अभी हम देख सकते हैं कि हमारे पास वो एस्पेक्ट रेशो ही नहीं रहा, तो मैं क्या करूंगा, उस एस्पेक्ट रेशो को फिर से क्रिएट करूँ। कैसे, मैं यहाँ पर प्लस बटन के ऊपर क्लिक करूंगा, लेबल में मैं दे दूंगा स्मार्ट फ़ोन, ठीक है, एंड उसकी टाइप मैं चेंज कर दूंगा एस्पेक्ट रेशो में, विड्थ हम देंगे 9 एंड हाइट हम देंगे 20 एंड उसके बाद ओके। इससे क्या हो जाएगा, हमारा एस्पेक्ट रेशो फिर से चेंज हो जाएगा नाइन बाई ट्वेंटी। ओके, तो अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, नेक्स्ट हम अगेन जो हमारी प्लेयर सेटिंग्स है ना, इन्हें मैं ओपन करूंगा। अब प्लेयर सेटिंग्स के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं जब हमने क्यूब रनर गेम को बनाया था। तो सेटिंग्स हम वैसे ही चेंज करेंगे। सबसे पहले हम कंपनी नेम देंगे, जो अगेन आप खुद से दे सकते हो कोई भी, एंड उसके बाद हम प्रोडक्ट नेम देंगे, तो जो कि क्या होगा, प्लेन शूटर गेम, ठीक है। एंड उसके बाद वर्जन हम देंगे 1.0, ठीक है। एंड उसके बाद आता है आइकन। अब यहाँ पर हम आइकन कौन सा देंगे, तो आइकन हमने क्रिएट कर रखा है। उसके लिए मैं क्या करूँगा, देखो मैं हमारे एसेट्स पे आऊँगा, तो मैं शूटर गेम एसेट्स पर आऊँगा, बैकग्राउंड पर क्लिक करूँगा, ठीक है। यहाँ पर देखो हमारे गेम आइकन के नाम से यहाँ पर ये स्प्राइट है। इस स्प्राइट को मैं क्या करूँगा, हमारे इन आइकन्स के अंदर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, आइकन भी आ जाएगा। अब इसके अलावा एक सेटिंग्स और हम चेंज करेंगे, जिसके लिए हम रेजोल्यूशंस पर जाएंगे एंड यहाँ पर जो ओरिएंटेशन है उसे मैं ऑटो रोटेशन से चेंज कर दूंगा पोर्ट्रेट में, क्योंकि जो हमारी गेम होगी वो पोर्ट्रेट में ही रहनी चाहिए। एंड दैट्स इट, बस इतने चेंजेस हमें करने हैं। अब हमारी गेम रेडी है बिल्ड करने के लिए। तो मैं फाइनली क्या करूंगा, बिल्ड के ऊपर क्लिक करूंगा। तो देखो जैसे ही मैं बिल्ड के ऊपर क्लिक करता हूं, यहाँ पर हमारे पास ये डायलॉग ओपन होगा कि जो हम गेम को बिल्ड कर रहे हैं उसे हम कहाँ पर सेव करना चाहते हैं। अगेन मैं उसे डेस्कटॉप पर ही सेव करूंगा, ठीक है। एंड उसे मैं रीनेम कर दूंगा अगेन प्लेन शूटर गेम, ठीक है। एंड उसके बाद सेव, ओके। अब अगेन कुछ टाइम क्या होगी, प्रोसेसिंग होगी एंड इसे बिल्ड होने में थोड़ा टाइम लग सकता है, तो थोड़ा आपको पाँच मिनट का या दस मिनट का भी वेट करना पड़ सकता है, ठीक है। तो थोड़ा वेट करो। एंड फाइनली हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास ये प्लेन शूटर गेम के नाम से हमारे पास ये फाइल क्रिएट हो जाती है। अब जो ये फाइल है ना, ये APK फाइल है। क्यों? क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं कि एंड्रॉयड में कौन से फॉर्मेट की ऐप्स रन कर सकती हैं, APK फॉर्मेट, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, इस फाइल को मैं यहाँ से हमारे फ़ोन में ट्रांसफ़र करूंगा, तो हम इसे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लेंगे, ठीक है। एंड अब देखो हमारे फ़ोन के अंदर ये फाइल आ जाएगी। अब इस फाइल को मैं क्या करूंगा, ओपन करूंगा, ठीक है। एंड इसे मैं इंस्टॉल करूंगा। एंड यहाँ पर अगेन हमारे पास ये पॉपअप होगा सिक्योरिटी रीजंस के लिए। इसकी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बस इंस्टॉल एनीवे के ऊपर क्लिक कर देना, जिससे क्या हो जाएगा, हमारी ये फाइल कुछ टाइम बाद हमारे फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगी। तो अब मैं इस गेम को फ़ोन में ओपन करूंगा, ठीक है। एंड देखो हमारे फ़ोन के अंदर अभी ऐप ओपन हो जाएगी। स्टार्ट के ऊपर मैं क्लिक करूंगा एंड देख सकते हैं कि हमारी गेम स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। एंड अब देखो अगर मैं टच करता हूं कहीं पर भी स्क्रीन पर, तो वहीं पर क्या होता है, हमारा प्लेयर पहुंच जाता है। यानी कि अब हम हमारे थंब की हेल्प से हमारे प्लेयर को कंट्रोल कर सकते हैं एंड हमारी गेम को खेल सकते हैं। लेकिन अभी हम देख सकते हैं कि ये कोई परफेक्ट गेम नहीं है, अभी भी हमारे पास बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। जैसे कि देखो हमारा जो ये हेल्थ बार है वो ज़्यादा ऊपर चला गया है, पॉज बटन ज़्यादा ऊपर चला गया है, तो उसे हमें फिर से सेट करना पड़ेगा।
ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं ये आप खुद से सेट कर सकते हो, ठीक है। अपनी गेम को आपको बार बार टेस्ट करना पड़ेगा, उसमें चेंजेस करने पड़ेंगे, तभी आप एक बेटर गेम बना पाओगे, ठीक है। तो Finally आज हमारी ये गेम कंप्लीट होती है। एज you know ये सिर्फ एक डेमो है आपको आइडिया देने के लिए कि हम एंड्रॉयड के लिए गेम को कैसे बनाते हैं, ओके। तो अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि हम नेक्स्ट गेम कब बनाएंगे। देखो नेक्स्ट गेम के बारे में अभी मैंने सोचा नहीं है, बट उसके रिलेटेड हम कम्युनिटी पोस्ट जरूर डालते रहेंगे, ठीक है। तो कम्युनिटी पोस्ट की तरफ बहुत ध्यान से देखना, जो भी आप गेम डिसाइड करोगे उसी टाइप की गेम हम नेक्स्ट बनाएंगे। बट एज you know कि इस गेम को बनाने में एक साल लग गया, तो उसके लिए I am sorry, but next time जब भी गेम के ट्यूटोरियल्स आएंगे तो मैं एक साल नहीं लूँगा, दो से तीन महीने के अंदर वो गेम कंप्लीट हो जाएगी। Okay, so I will see you guys next time.